चतिसगर की प्राचिन राजधानी रतनपूर जहां राजा महराजाओं के समय से जो स्वणडिम परंपराय विक्सित हुई थी उसका जीता जाकता स्वरूप आज भी यहां देखने को मिलता है उनमें से एक है रतनपूर का माघी पोडिमा मेला जिसे चतिसगर की सम्रिद संस्कृती का परिचायक माना जाता है सब्ता तक चलने वाले रतनपूर का मागी पोडिमा आदिवासी विकास मेला प्रारम हो चुका है जिसका बड़ा ही एतिहासिक वा आध्यात्मिक महत्व माना जाता है साथ दिनों तक चलने वाले इस मेले में चतिसगड़ी लोक कला को विसेश इस्थान दिया जाता है क्यू दंती के अनुसार रतनपूर का मागी पोडी ममेला आठा बिसा तलाप के निकट राजा के निधन के पश्चात 28 रानियों की सती होनी की याद में लगभग 500 वर्स से लगता रहा है जो पूरे 36 गड़ में प्रसीद है जहां उक्त मेला इस्थल पर आज भी उन रानियों का स्तती चौरा विद्धमान है रतनपूर मेले की एक खास पहचान यह है कि यहां की मिठाई जलेवी की दुकान इसके अलावा यहां का सबसे प्राचीन पकवान है उक्रा प्रसाद जिसके बिना मेला अधूरा माना जाता है जिसमें बड़े बड़े टीले नुमा उक्रा क की दुकान जो इस मेले की मज़ा को दुगुना कर देती है और किसी समय में इसकी खास पहचान हुआ करती थी खेलतमासा सरकस रामलीला चारो धाम और रहचुल जूला आदी किन्तु समय के बदलते हुए आधूरिक परिवेस में जहां एक तरप परंपरा गत चीज हो गई है वहीं दूसरी तरप आधूरिक जूलों के अलावा उनके इस्थान को मीना बजारने ले लिया है जिसे इस मेले की सान कहा जाता है इस मेले में अधिकांस लोगों ने इन तरह तरह के जूलों का लुद्प उठाने यहां पहुच रहे हैं तो वहीं छोटे बच्चों की रंग बिरंगी लाइटो से सजी विभिन जूले स्वास फूर्त ही बच्चों को अपनी ओर आकर सिख कर रही है इस तरह से इस मेले में हर वर्ग के लोग यहां पहुच रहे हैं और मौज मस्ती का अलम बना हुआ है आपने सखी साहलियों साथ आई हूं यहां में गुपचुप चाट खाई हूं और जूली हूं अपना पन लग रहा है कि एक मेला है वर्ग से इंतिजार करते हैं साल मेर कार आता है पर अच्छा लग रहा है इस तरह इस मेले के दोरान साथ दिनों तक विविद इंद्रधनुसी सांस्कृतिक कारिक्रमों की धूम मची रहेगी जिसमें एक से बढ़कर एक विविन कारिक्रम प्रस्तूत किये जाएंगे जिसके तहट आज नए उभरते कलाकारों द्वारा सुगम संगीत के अंतरगत कोटा से पहुचे कलाकार द्वारा गायक मुकेस की आवाज में सांदर प्रस्तूति दी गई रतन पूर्शे डिजीटल रिपोर्टर गुरु देव सोनी की रिपोर्ट